Hello and welcome all of you, I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे lumbar spine MRI रिपोर्ट के बारे में। काफ़ी लोगों ने जिनको भी Low back pain की या sciatica की प्रॉब्लम है उन्होंने MRI करवाई होती है और काफ़ी लोगों को डाउट था, क्वेश्चन था कि जो आप डायामीटर बताते हैं, अब मैं समझा दूँ डायामीटर क्या होता है। जब हमें sciatica होता है इसका मतलब nerve compression हो रही है, उसका रीज़न होता है Stenosis. Stenosis का मतलब होता है कैनाल नैरोइंग। अब जो हमारी लंबर स्पाइन कैनाल होती है वो इस तरह से होती है जिसके बीच में नर्व्स होती हैं। अगर वो कैनाल का डायमीटर कम हो जाता है, कैनाल नैरो हो जाती है, उसमें हमारी नर्व प्रेस हो जाती है, इसी को हम sciatica बोलते हैं। अब Stenosis जो होता है, Stenosis का मतलब मतलब होता है कैनाल नैरोइंग। इस पर एक मेरा वीडियो बना हुआ है, दो तरह का Stenosis है, Lumbar canal stenosis और फोरामिनल canal stenosis, जिसमें फोरामिन जहाँ से हमारी नर्व्स जो है वो बाहर निकलती हैं और lumbar canal spinal canal stenosis जो बीच वाला एरिया होता है जहाँ पे हमारी डिस्क निकलती है। अब लोगों को बहुत कन्फ्यूजन होती है कि इसका डायमीटर कितना होना चाहिए, मेरी MRI रिपोर्ट बहुत ज़्यादा सीवियर तो नहीं है, मुझे सर्जरी वाली कंडीशन तो नहीं है। ये लोगों को जानने के लिए अपनी MRI रिपोर्ट देखना आना चाहिए और उसमें डायामीटर क्या लिखा हुआ है वो देखना आना चाहिए। अब कन्फ्यूजन ये है कि दो तरह के डायामीटर होते हैं, एक हमारा डायामीटर होता है जो डिस्क के सामने वाला होता है, एक वर्टिब्रल बॉडी के सामने वाला होता है। अब आपको अपनी रिपोर्ट में ये देखना है कि अगर रिपोर्ट में आपका डायामीटर वर्टिब्रल बॉडी वाला डायामीटर मेंशन किया हुआ है तो उसका कोई यूज़ नहीं है। हमें चाहिए होता है डिस्क के सामने वाला लेवल। वो मैं आपको समझाऊंगा हम कैसे देखेंगे, MRI फिल्म में भी कैसे देखना है और MRI रिपोर्ट में भी कैसे देखना है, वही सारा इस वीडियो में आपका कंफ्यूजन दूर किया जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो ये मेरे पास दो MRI रिपोर्ट, एक में पेशेंट की कंडीशन वर्टिब्रल बॉडी का हमारा डायमीटर मेंशन किया है, एक में उन्होंने जो हमारी कैनाल है जिसका डायमीटर मेंशन करना चाहिए डिस्क के सामने वाला वो किया हुआ है। तो इस पे चलने से पहले सबसे पहले तो जो MRI की रिपोर्ट्स देखते कैसे हैं, MRI कैसे देखते हैं, उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं। वो उसका प्लेलिस्ट जो होगा वो डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, वहाँ जाके आप सारी MRI रिपोर्ट अपनी देखनी सीख सकते हैं खुद से, यह बहुत ज़रूरी है। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और लोग कहते हैं हमें वीडियो के नोटिफिकेशन नहीं आते, उसके लिए आपको बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस ऑन करना है और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए चलते हैं रिपोर्ट की तरफ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारे पास दो रिपोर्ट्स हैं। अब इस रिपोर्ट पे ध्यान दीजिए, जो आपके डायमीटर मेंशन किए हैं उन्होंने ऊपर लिखा हुआ है बोनी canal Diameter. अब मैं आपको फिल्म में भी समझाऊंगा कि किस तरह से देखा जाता है। तो ये देखिए, अब इन्होंने आपको कैसे पता लगेगा कि मैं बोनी कैनाल का देख रहा हूँ या वर्टिब्रल के सामने वाले देख रहा हूँ या डिस्क के सामने वाला देख रहा हूँ। तो जब भी आपको वर्टिब्रा के सामने वाला डायमीटर मेंशन किया जाएगा तो उसमें सिर्फ ये लिखा जाएगा एल वन के सामने इतनी जगह है, एल टू के सामने इतनी जगह है, एल थ्री, L four L five ऐसे सिंगल लिखा होगा, सिंगल। अब देखिए इसमें सिंगल लिखा हुआ है कि एल फोर के सामने फिफ्टीन मिलीमीटर है। अब यही इस रिपोर्ट में आ जाए तो इसमें अगर हमने डिस्क का लेवल देखना है, क्योंकि डिस्क जब भी बोला जाता है तो वो अकेला एल फोर या एल फाइव इस तरह से नहीं बोला जाता, हमेशा ये बोला जाता है L four L five की डिस्क, L five S one की डिस्क। यानी कि हमारा अगर हमने इसमें देखना है कि L four L five की डिस्क के सामने क्या हमारा डायमीटर आता है, ये इन्होंने इसमें जो है सेंटीमीटर में दिया हुआ है, अगर इसको मिलीमीटर में कन्वर्ट करें तो ये ट्वेल्व मिलीमीटर बनेगा। तो इसलिए L four L five, ये देखिए अब इसमें कैसे लिखा है L four L five, इस तरह से जब लिखा होगा तो हमारा होगा डिस्क का लेवल। अगर अकेला एल फोर लिखा होगा तो हमारा होगा वर्टिब्रा का लेवल। तो हमें हमेशा अपने डिस्क के लेवल, क्योंकि जब भी Stenosis होता है तो डिस्क की स्पेस, जब डिस्क बाहर आती है तभी उसकी स्पेस कम होती है, तभी हमें पता लगेगा कि डिस्क ने कितनी जगह ले ली है और कैनाल की कितनी जगह कम कर दी है, उसका डायमीटर हमने देखना। अब इस पेशेंट्स, इस पेशेंट, इस, इस रिपोर्ट में इस पेशेंट को एल टू एल थ्री की डिस्क में काफ़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि इसका डायमीटर कम है और एल थ्री एल फोर का कम है। लोगों को मोस्टली होता है L four L five L five S one, इसमें पेशेंट को एल टू एल थ्री और L two L three L four का जो डायमीटर है वो हमें कम दिखा रहा है एज कंपेयर टू बाकी डायमीटर। अब देखिए इसमें डिस्क लेवल इसमें लिखा भी हुआ है Lumbar canal Diameter, आपने हमेशा ये देखने हैं L one L two, L two hyphen L three, यानी कि ये डिस्क का लेवल बता रहे हैं, L three L four L four L five L five S one. जब ऐसा लिखा होगा तब आप समझ लेना कि आप डिस्क का लेवल देख रहे हैं, और जब अकेला एल फोर के सामने ये, एल फाइव के सामने ये, तो हमेशा समझ लेना कि आप वर्टिब्रल बॉडी का डायमीटर देखते हैं। तो ये हमने MRI की जो फिल्म है वो लगा ली है। अब इस तरह से आपको सेजाइटल व्यू देखना है। अब देखिए इसमें से ये जो आपको वाइट वाला एरिया दिख रहा है ये हमारी कैनाल साइड से दिखती है, और ये हमारी ग्रेश ग्रेश जो है ये थोड़ी नर्व्स है। अब इसमें हमने देख लिया, इसमें सबको पता है कि ये जो स्क्वेरिश शेप है ये है हमारा वर्टिब्रा, और ये इसके बीच में जो है ये है हमारी डिस्क जो कि ब्लैक हो चुकी है, यानी कि डीजनरेट हो चुकी है। डिटेल में MRI देखना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। तो ये स्क्वेरिश शेप जो बड़ी वाली स्क्वायर है इसको हम वर्टिब्रा बोलते हैं ऐसे, और इसके नीचे वाली ये जो दोनों वर्टिब्रा के बीच में जो एक कुशन होता है उसको हम डिस्क बोलते हैं। अब हमने क्या करना है, आपको क्या दिखाया गया, जो मैंने अभी आपको दिखाया था कि एल वन के सामने वाली जो जगह है तो हमें काउंट करना है, ये है हमारा एल फाइव, ये हमारा L four, three two one. तो ये एल वन के सामने वाली जो जगह, उन्होंने ये वाली जगह मेंशन कर दी थी, ये वाली। हमें ये वाली जगह नहीं चाहिए, हमें एल वन और एल टू के बीच में जो डिस्क है उसके सामने वाली ये स्पेस चाहिए।
अब मान लीजिए इसमें आपका ये जो L फाइव एस वन में इसका हल्का सा disc bulge आपको दिख रहा है। अब यहाँ पे अगर हम एल फाइव के सामने वाला डायमीटर देख लेंगे तो हमें पता नहीं लगेगा कि जो नर्व यहाँ पे प्रेस हो रही है, कैनाल जो है ये यहाँ पे आके कम हो जाएगी क्योंकि डिस्क ने जगह ले ली है। तो इसके सामने वाला डायमीटर हमें चाहिए होगा। अगर सिर्फ एल फाइव बॉडी के सामने वाला डायमीटर मेंशन करेंगे तो उससे तो ऐसा लगेगा जैसे पेशेंट को कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो तभी कई बार क्या होता है, पेशेंट को बोला जाता है कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, MRI आपकी बहुत अच्छी है, तो आप आराम से जाके घर पे रेस्ट कीजिए। तो पर पेशेंट को पेन इतना ज़्यादा होता है, इतनी सीवियर प्रॉब्लम होती है, वो कहता है कि मुझे तो बहुत ज़्यादा पेन है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि प्रॉब्लम ना हो। तो इसलिए ये जो कंडीशंस होती हैं हमें यहाँ पे मेंशन करनी पड़ती हैं। अब यही वो अगर एल फाइव एस वन यानी कि डिस्क के सामने वाला एरिया मेंशन करते तो आपको पता लग जाना था कि पेशेंट की जो कैनाल है वो टाइट है, वहाँ पे नर्व काफ़ी प्रेस हो रही है। तो मोस्टली केसेस में तो हमें जो डायमीटर है वो इसके सामने वाला ही डिस्क वाला ही बताया जाता है, पर कई केसेस में वर्टिब्रल बॉडी वाला सिर्फ बताया जाता है, वो गलत हो जाता है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ देखिए, ये कैनाल आ रही है, बिल्कुल सीधी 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 आ रही है। अब यहाँ देखिए वर्टिब्रल बॉडी के सामने बिल्कुल उसके बाद जगह है। अब डिस्क के सामने जो है उसकी जगह बिल्कुल कम हो चुकी है। तो हमें अगर डिस्क का डायमीटर पता लग जाएगा तो इसका कैनाल का Stenosis कितने लेवल का है, डायमीटर क्या है, वो पता लग जाएगा। इसी तरह से अब इसी तरह से आपको पता लग जाएगा कि क्यों हमें ये डायमीटर देखना ज़रूरी होता है। अब मान लीजिए इसमें तो उन्होंने लिख दिया एल फोर के सामने इतनी जगह है, एल फाइव के सामने इतनी जगह है, पर हमें चाहिए L4 L5 के सामने क्या जगह है, क्योंकि अगर रिपोर्ट में देखें तो L4 L5 का डिस्क का लेवल जो हुआ है वो डिस्क डेसिकेशन भी हुआ है, disc bulge भी हुआ है। अब इसके सामने हमें क्या जगह मिलती है, वो रेडियोलॉजिस्ट अच्छे हैं जिन्होंने इसमें मेंशन करके रखा हुआ है कि उसके सामने जगह है 8.5 मिलीमीटर। अब देखिए कितना डिफरेंस है। L4 L5 की अगर हम बात करें, जो डिस्क लेवल का हमें चाहिए था डायमीटर, वो है 8.5 मिलीमीटर, और L4 अकेले के सामने यानी कि वर्टिब्रल बॉडी के सामने 15 है, L5 अकेले के सामने 15 है। तो अगर इसको देखा जाए तो ऐसा लगेगा पेशेंट को तो 15 डायमीटर है, 10 से ऊपर है, बहुत अच्छी बात है, पर असली में उसको जो ढांचा डिस्क उसकी निकली है वहाँ पे डायमीटर उसका सिर्फ 8.5 है, जो कि बहुत ही कम इसको माना जाता है। वैसे तो हमारा डायमीटर जो एवरेज लिया जाता है वो 10 से ऊपर होना चाहिए, पर 10 से नीचे जब जाता है तो भी हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि कईयों का एवरेज डायमीटर ही बहुत कम होता है। तो मैं इसका छोटा सा वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह से वो नेक्स्ट पार्ट है कि हमें डायमीटर कितना होना चाहिए, क्योंकि सब पेशेंट्स का वेरी करता है। किसी को 9 में भी कोई मुश्किल नहीं है, किसी को 10 या 11 में भी मुश्किल है, वो डिपेंड करता है कि उसका एवरेज डायमीटर साइज़ क्या चल रहा है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट पेशेंट के साथ हमेशा वेरी करता है। तो इसलिए हमें ये नहीं सोच लेना चाहिए कि 10 से नीचे चला गया हो बहुत प्रॉब्लम हो गई, या हमारा 15 है तो हमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
तो अब इस वीडियो का पर्पस था आपको वर्टिब्रल बॉडी और हमारे डिस्क के लेवल के सामने वाला डायमीटर क्या डिफरेंस होता है, क्या सिग्निफिकेंस होता है और क्या हमें प्रॉब्लम आ सकती है अगर हम गलत डायमीटर चेक कर लें। आई होप आपको ये वीडियो का जो पर्पस था वो सॉल्व हो गया होगा, आपको जो डाउट था वो भी आपका क्लियर हो गया होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए। ये लंबर स्पाइन की प्रॉब्लम बहुत कॉम्प्लिकेटेड कहीं बना लेते हैं जबकि होती नहीं है, तो सिंपल तरीके से इसकी स्टडी कीजिए और MRI देखना अब आपको ऑलमोस्ट आ जाएगा जब आप ये सारे प्लेलिस्ट मैंने आपको दे दी है, सारे आप लेवल वाइज what film कैसे देखते हैं, रिपोर्ट कैसे पढ़ते हैं, उसमें जो जो चेंजेस हैं वो कैसे देखी जाती है, वो सब आपको आ जाएगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और मुझसे वन टू वन कंसल्टेशन के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। उसकी छोटी सी फीस है, उसको पे करके आप मुझसे वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। और Low back pain के रिलेटेड या टेल बोन के रिलेटेड कोई भी आपको प्रोडक्ट चाहिए तो वो भी directly Sukoon physical therapy dot com पर जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं या नीचे लिखे नंबर पर जाके भी कॉम्बो को ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.